नमस्कार, इन खबर में आप सभी का स्वागत है। Odisha के कालाहांडी जिले में एक शख्स ने अपनी पत्नी की जलती चिता में कूदकर अपनी जान दे दी। यह घटना गोलामुंडा ब्लॉक के सियालजोडी गांव की है, जहां पत्नी की मौत से व्यथित एक बुजुर्ग ने अंतिम संस्कार के दौरान महिला की जलती चिता पर छलांग लगा दी। आग की लपटें इतनी तेज थी कि किसी ने भी उसे बचाने की हिम्मत नहीं की। देखते ही देखते बुजुर्ग शख्स अपनी पत्नी की चिता के साथ ही खाक हो गया। यह पूरी घटना मंगलवार की है। मरने वाले बुजुर्ग शख्स का नाम नीलमणि सबर बताया गया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक नीलमणि की साठ वर्षीय पत्नी रायबरी सबर की मौत कार्डियक अरेस्ट की वजह से हुई थी। उसका अंतिम संस्कार करने के लिए उसके पति के साथ पड़ोसी और चार बेटे शवदाह स्थल पर गए थे। महिला का अंतिम संस्कार शुरू हुआ, चिता में आग लगाई गई, जिसके बाद गांव वाले और बेटे नजदीक के तालाब में स्नान करने गए, लेकिन नीलमणि शवदाह स्थल के पास ही कोने में बैठा हुआ रो रहा था। वो अपनी पत्नी की जलती चिता को देखता रहा। तभी अचानक वह जलती हुई चिता की ओर दौड़ा और जब तक कि वहां मौजूद लोग सब कुछ समझ पाते उस पर कूद गया। नीलमणि के बेटे और अन्य पारिवारिक सदस्य इस घटना से सदमे में हैं। पूरा परिवार पहले से सदमे में था, लेकिन इस घटना ने सभी को झकझोर के रख दिया। तो ऐसी ही खबरों पर रहेगी हमारी नजर। आप देखते रहिए इन खबर।
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।